राधे तेरे बिना हरियाधे, ओ राधे तेरे बिना प्रभु आधे। वो पूरन ब्रह्म कहावे तब ही, पूरन ब्रह्म कहावे तब ही, जब तू संग हो राधे राधे राधे, तेरे बिना प्रभु आधे। ओ राधे तेरे बिना हरियाधे। अरे पहले सुनो तो सही फिर गाना, इतनी जल्दी भी क्या है। ये टाइटल है इस वीडियो का, क्या जल्दी है, बहुत जल्दी कलाकार बन जाना है। सीखना शुरू किया या नहीं भी किया सीखना शुरू, उससे पहले ही हम लोग ये सोचने लग जाते हैं कि कब सीख जाएंगे। यहाँ तक कि मेरे पास जो सवाल आते हैं वो बच्चे सीधा ये पूछते कितने दिन में सीख जाएंगे, जबकि बहुत ज़्यादा लोगों को ये पता है जो संगीत से जुड़े हुए हैं कि ये दिनों का नहीं सालों का काम है। कई साल बीत जाते हैं कुछ न कुछ करते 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 करते, तब जाके कुछ आता है। और उसमें भी धैर्य, धैर्य से सुनना, ये सबसे महत्वपूर्ण क्वालिटी एक विद्यार्थी में होनी चाहिए। अगर वो उसको धैर्य नहीं है, सुनने की क्षमता नहीं है, तो कभी नहीं आएगा। तो कुछ भी सीखने के लिए, कुछ भी करने के लिए सुनना कितना इम्पोर्टेंट है, ये हम अभी आपको बताने जा रहे हैं कि कितना महत्व है सुनने का। सुनने का महत्व तब से शुरू हो गया था जब से हम पैदा हुए थे। जब बच्चे ने जन्म लिया तो उसके कान काम कर रहे थे, केवल और केवल कानों से उसको कुछ साउंड सुनाई दे रहा था। और जब वो साउंड उसने सुना तो रोना प्रारंभ कर दिया। बच्चा जब जन्म लेता है तो सबसे पहले रोता है, और रोता क्यों है? क्योंकि उसके कान में कुछ आवाजें आती हैं जो पहले नहीं आ रही थी। जैसे ही कानों ने अपना काम प्रारंभ किया, बच्चे का मुंह खुल गया। यानी कि पहला काम सुनने का हुआ हमारे जीवन में। जब हम पैदा हुए तो सबसे पहला काम हमने सुनने का किया, और धीरे धीरे सुनते सुनते हमने बोलना शुरू किया।
फिर सुनने के साथ साथ हमने देखना प्रारंभ किया। छोटा बच्चा बीस दिन का, एक महीने का, आप कभी भी देखना कि उसके सामने ऐसे चुटकी बजाओ तो आंखें उसकी नहीं टिकती हैं, लेकिन कान उसके चल रहे होते हैं। कानों में वो चुटकी की आवाज़ जा रही होती है, वो उसी तरफ देखता है, ऐसे एक्शन करता है कि किधर से आवाज़ आई। पर निगाहें वहां नहीं टिक पाती हैं। अभी निगाहें टिकने की समर्थ सामर्थ्यता अभी नहीं आई है, वो धीरे धीरे आएगी। तो कानों का काम आंखों को सहयोग करता है कि आप भी अपना काम करें। जब हम कान से सुनते हैं, आंख से देखते हैं, तभी बोलते हैं। एग्जाम्पल के लिए कि जब आप सिनेमा हॉल में सिनेमा देखने के लिए जाते हैं, फिल्म देखते हैं, पूरी मूवी देखने के बाद आप उसकी स्टोरी सबको सुना देते हैं, दूसरों को भी बताते हैं, इसमें ऐसा हुआ, उसमें वैसा हुआ। तो यानी कान से सुनना और आंख से देखना, ये धैर्य धारण करके फिर मस्तिष्क में बात बैठती है। और किसी भी ज्ञान को प्राप्त करने की चार सीढ़ियों पर चढ़ कर के ग्रहण लगता है, यानी कि चार सीढ़ियां जब पूरी हो जाती हैं तब उसको कुछ प्राप्त होना शुरू हो जाता है। और वो पहली सीढ़ी है श्रवण। ज्ञान को प्राप्त करने के लिए, कोई भी विद्या प्राप्त करने के लिए सबसे पहले सुनना, सुनने के बाद पढ़ना, पठन, श्रवण, पठन, उसके बाद मनन, उसके बाद विचार करना, उसी चीज को बार बार सोचना, जो आपने पहले सुनी फिर पढ़ी, यानी कि आंखों से देखी, आंखों से पढ़ा, पढ़ने के बाद उस पर विचार किया और फिर उस विषय में अपना मत प्रस्तुत किया, यानी कि फिर बोला। और जब बोला उसके बाद आपको माना जाएगा कि आपने इस बात को जान लिया है, आपने ग्रहण कर लिया है ज्ञान को। तो ज्ञान को ग्रहण करने की प्रथम जो चार सीढ़ियां हैं वो मैंने आपको बताई, तब पांचवी ग्रहण होती है। पहली है श्रवण, दूसरी पठन, तीसरी मनन, है? श्रवण, पठन, मनन, कथन। चौथी में फिर कहा जाता है, फिर बोला जाता है। उसके बाद माना जाएगा कि अब आपको ग्रहण होने लग गया। कई बच्चे मेरे से सवाल करते हैं कि गुरुजी गाना कैसे जल्दी सीख जाएं, कोई भी गाना कैसे तैयार करें, फिल्मी गीत तैयार करने के लिए पूछ रहे हैं। तो फिल्मी गीतों को तैयार करने के लिए किसी क्लास में ज्वाइन करने की आवश्यकता नहीं है, वो सिर्फ सुनने मात्र से आएगा। केवल सुनते रहिए, क्योंकि आपको जो कुछ भी आता है अब तक, जो कुछ भी आपके मुंह से निकल रहा है वो सिर्फ सुनने की वजह से निकल रहा है।
अगर आपने सुना नहीं होता तो कभी नहीं बोल पाते। फिर मैं उसी बच्चे का एग्जाम्पल दूंगा, अगर वो बच्चा बहरा पैदा हुआ होता तो वो कभी नहीं बोल पाता। गूंगा होना स्वाभाविक था, क्योंकि उसने साउंड तो सुना ही नहीं कभी, वो जानता ही नहीं है कि आवाज़ कैसी होती है। हाँ, उसको आपको आपकी तरफ देखता है और आप उसके सामने बात कर रहे होते हैं, उसको सुनाई नहीं दे रहा होता है, तो वो ये देखता है कि ये समथिंग माइम कुछ हो रहा है, मुंह से कुछ मुंह चला रहे हैं बस। तो जब मुंह चला रहे हैं तो वैसा वो भी मुंह चलाने की कोशिश करता है आंखों से देख के, यानी कि वो आवाज़ को नहीं निकाल पाएगा। उसकी आवाज़ तभी निकलेगी जब आपको उसको जब वो सुनाई देगा <clears throat> कि आपने क्या बोला, उसको सुनाई दिया, फिर उस पर वो रिएक्शन देता है। तो हमारी मानवीय यही प्रवृत्ति है, पैदा होने से लेकर के मरने तक यही प्रवृत्ति है <clears throat> कि हम सुनते आए हैं, देखते आए हैं और सीखते आए हैं। तो पहला प्रथम सीढ़ी जो है सुनना ही है। मैं बार बार कहूंगा कि धैर्य से सुनने का रखो, तभी आपको वो गाना आ जाएगा। फिल्मी गीत के लिए कोई क्लास ज्वाइन करने की जरूरत नहीं, बल्कि उस गाने को रिपीटिंगली सुनो, रिपीटेडली सुनिए, सुनते रहिए, सुनते रहिए, बार बार सुनिए। करना कुछ नहीं है, ये भी नहीं करना कि उस गाने के साथ साथ आप बोलने लग जाएं, फिर तो गड़बड़ हो जाएगी, आप पूरा सुन ही नहीं पाएंगे। तो कम से कम सौ दो सौ बार उस गाने को सुन लो, बोलने लग जाओगे। बहुत सरल है किसी भी गाने को तैयार करना, किसी भी भजन को तैयार करना। और मैंने तो ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स देखे हैं जिनको बहुत अच्छा गाना आता है, कहीं सीखने नहीं गई फिर भी आता है। उनसे पूछता हूँ कैसे आता है, बहुत बार सुना है, सुनते आ रहे हैं, बचपन से सुनते आ रहे हैं। कोई भी गीत अगर आप बचपन से सुनते आ रहे हो वो तो आपको पता चल ही जाता है, उसका उतार चढ़ाव, किस तरह ऊंचे जा रहे हैं सुर, किस तरह नीचे आ रहे हैं, ये सब आपको पता चल जाता है। सुनते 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 वो ऑटोमेटिक निकलने लग जाता है। ऐसे मिमिक्री करने वाले क्या करते हैं, मिमिक्री करने वाले भी सुनते रहते हैं, उस आवाज़ से बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। जो आवाज़ वो सुन रहे होते हैं, जो डायलॉग सुन रहे होते हैं, उनसे वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं और ध्यान से सुनते हैं तो उनके अंदर से भी वैसी के वैसे साउंड निकलने लग जाता है, वैसा स्टाइल बनाने लग जाते हैं, वैसी ही आवाज़ों में डायलॉग्स बोलते हैं। इसी तरह से गीत को भी उतने ही इंटरेस्ट के साथ सुनिए जितने इंटरेस्ट के साथ आपको डायलॉग्स याद हो जाते हैं अपने आप, क्योंकि उसमें ज़्यादा मन लगता है। तो पूरा इंटरेस्ट जगा करके अपना और उस गीत को अगर आप ध्यान से सुनेंगे, सुनते सुनते ही आपको <clears throat> याद हो जाएगा, ये गारंटी है।
हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि सुनते सुनते आपको याद हो जाता है। और बहुत सारा चीज़ें हमने सुन करके ही की हैं। हम जब पढ़ने जाते हैं स्कूल में तो भी क्लास में सुनना ही पड़ता है। जो भी टीचर्स बोलते हैं, जो लेक्चर्स जो लेक्चर देते हैं, उनको हम सुन करके चले आते हैं और फिर उन बातों को लाइब्रेरी में जा करके हम किताब में ढूंढते हैं कि आज जो टॉपिक्स क्लियर किए वो ये ये हैं, पढ़ते हैं। तो सुनने से ही आता है, हर बात सुनने से आती है। कोई भी ऐसी बात नहीं जिसको बिना सुने आपने ग्रहण कर लिया हो। इसलिए कानों को मजबूत करिए और धैर्य रखिए, सब हो जाएगा, आ जाएगा आपको। मैं मेरा एग्जाम्पल देता हूँ। एक गाना पहले बहुत चला था, बंटी और बबली पिक्चर में आया था, उसमें कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना, वो गीत मैंने मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया जब शुरू शुरू में आया। कोई भी गीत है ना, हम पहली बार दूसरी बार जब सुनते हैं ना तो उसमें उसमें इतना मज़ा नहीं आता है, इतना आनंद नहीं आता है। लेकिन हुआ ये कि मैं उस गाने को सुनना ही नहीं चाह रहा था कि नहीं बेकार है, मुझे अच्छा नहीं लगा वो, है ना। जब अच्छा नहीं लगा तो मैं उस गाने को अवॉइड करने लग गया कि जहाँ, लेकिन होता क्या कि मैं जितना अवॉइड करता उतना ही वो गाना मुझे सुनाई देता। कभी एफएम में बज जाता गाड़ी में तो वही गाना आ रहा है, कभी दूसरी की किसी गाड़ी में बैठ गए तो वहाँ भी वही गाना बज रहा है, कभी कहीं दुकान पे चले गए, मार्केट में निकल गए तो वहाँ भी वही गाना सुनाई दे रहा है, कभी किसी की शादी में चले गए तो वहाँ भी वही गाना सुनाई दे रहा है, और मैं उस गाने को नहीं सुनना चाह रहा हूँ, फिर भी वो गाना मुझे सुनाई देता है, बार बार सुनाई देता है। सुनते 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 एक दिन मैं भी रास्ते चलते उस गाने की एक लाइन गुनगुनाने लग गया। मुझे वो याद हो गया और उसकी धुन भी याद हो गई। तो जब उस गाने को मैंने इस तरह से महसूस किया कि ये क्या हो रहा है, कि संगीत किस तरह से असर कर जाता है। कोई भी चीज़ अगर हम बार बार सुनते हैं, ना चाहते हुए भी सुनते हैं, <clears throat> अगर हम सुनना भी ना चाहें फिर भी वो सुनाई दे, रैंडमली किसी चीज़ को आप सुन लें, वो गाना आपको बहुत अच्छे से याद हो जाता है, वो गाना आप बहुत अच्छी तरह से निभा पाते हैं। जिस गाने को आपने याद करने की दृष्टि से नहीं सुना <clears throat> बल्कि मनोरंजन करने की दृष्टि से सुना और बार बार सुना, आनंद आता है। उस गाने में सुनकर के आपको मजा आता है। उस गाने को बार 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 आप रिपीटिंगली सुनते हैं और सुनते रहते हैं, सुनते रहते हैं और एक दिन खुद भी गा उठते हैं। तो बस यही मैं कहना चाह रहा हूं कि धैर्य रखो और ध्यान से सुनो। पहले सुनो, समझो, फिर बोलो। जय हो।